दोस्तों नमस्कार। बिहार की राजनीति करवट ले रही है और नीतीश कुमार जान चुके हैं, इस बार चूके तो खेल खत्म। bjp एक एक करके अपने सहयोगियों के पत्तों को किस तरीके से अपने हाथों में समेटती चली जाती है और हर खिला हुआ फूल कमल के फूल में तब्दील हो जाए, यह राजनीतिक सियासत bjp ने मौजूदा वक्त में हकीकत बनाकर दिखा दी है। वो पंजाब हो, वो महाराष्ट्र हो, तो क्या बिहार में भी bjp इसी रास्ते है? और नीतीश कुमार समझ चुके हैं आने वाले वक्त में उनके सामने राजनीति के वो सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे अगर अब उन्होंने अपने पत्ते नहीं फेंटे और उन पत्तों के आसरे नई चाल नहीं चली तो। तो क्या वाकई बिहार में सत्ता परिवर्तन की दिशा में चीजें बढ़ रही हैं? क्या वाकई बिहार में गठबंधन टूटेगा और नया गठबंधन बनेगा, या फिर बिहार में जातीय समीकरणों के आसरे भारत की राजनीति को प्रभावित करने का मंत्र नए तरीके से नीतीश कुमार फूंक पाएंगे? सवाल यह नहीं है कि जो पत्ते bjp फेंट रही है उसमें जनता दल यूनाइटेड टूट भी सकती है। सवाल यह भी नहीं है जनता दल यूनाइटेड टूटने के बाद भी नीतीश कुमार 30 विधायकों के साथ खड़े नजर आए और फिर से मुख्यमंत्री बन जाएं। सवाल यह भी नहीं है कि bjp नित्यानंद राय को जिस तरीके से आगे कर रही है उसमें उसका ध्यान यादव वोट पर भी है और ओबीसी की राजनीति को साधने का भी है। सवाल इससे आगे का है। इस देश के भीतर में हर जाति के नेता के तौर पर किसी की ना किसी की पहचान है, लेकिन ओबीसी का नेता कौन है? और ओबीसी के भीतर तो तमाम जातियां आती हैं। बिहार में भी ओबीसी के भीतर 33 जातियां आती हैं। इस देश के भीतर में अलग-अलग प्रांतों को जोड़ते चले जाइएगा तो तकरीबन सवा सौ से ज्यादा जातियां इस ओबीसी के दायरे में आती हैं। तो क्या जाति मतगणना का मंत्र नीतीश कुमार इसीलिए फूंक रहे हैं? और 1 जून को उन्होंने जो सर्वदलीय बैठक बुलाई है वो संदेश है कि दिल्ली नहीं चाहती है लेकिन पाटलिपुत्र चाहता है और इस देश को एक ओबीसी नेता चाहिए जो नरेंद्र modi की तरह ना हो बल्कि नीतीश कुमार की तरह हो, जो ओबीसी का हित देख रहे हैं, यानी ओबीसी को मंत्रिमंडल में शामिल कर कर अपने तौर पर देश के प्रधानमंत्री चाहे अपना सीना ठोके और अपने पीठ को ठोकते चले जाएं, ये कहकर कि देखिए हमने इतने ओबीसी को मिनिस्टर बना दिया। सवाल उसके आगे का है, क्या वाकई जाति की मतगणना के मद्देनजर जिस चाल को नीतीश कुमार ने चला है वह प्रधानमंत्री modi, जिनको ओबीसी के तौर पर स्थापित और खुले तौर पर बोलने का काम एक वक्त अमित शाह ने किया जब वह bjp के अध्यक्ष थे, और छाती ठोक कर कहा कि दरअसल ओबीसी का प्रधानमंत्री यह पहला है, नाम है नरेंद्र modi. लेकिन इस दौर में जाति की मतगणना ना होने की वजह से 1931 कि जनगणना के आसरे बावन फीसदी ओबीसी का जिक्र ही बार बार होता रहा। सवाल यही है, क्या बिहार की राजनीति दोबारा से मंडल के उस परिस्थिति को जन्म दे पाएगी जो कमंडल के समानांतर खड़े होकर बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और कई प्रांतों की सियासत को एक झटके में हिलाने लगे? और 2024 में जो 80-20 का खेल bjp खेल रही है, जिसमें वो चाहती है कि 80 और 20 इसी आसरे 2024 भी वोटरों में बटा हुआ नजर आए, उसमें सेंध लगाने की स्थिति अगर कहीं खड़ी हो सकती है तो वह ओबीसी के जरिए खड़ी हो सकती है। और दोबारा bjp को उसी धर्म, उसी हिंदुत्व, उसी मंदिर मस्जिद के आसरे ढकेल कर क्या यह कहा जा सकता है यह bjp है जो धर्म के नाम पर राजनीति करती है और जातियों को लेकर वह तमाम लोगों को बांटती है और अपने अनुकूल परिस्थिति बतलाती है और बनाते चली जाती है। तो आइए जरा समझने की कोशिश करते हैं कि क्या मंडल कमंडल की नई परिस्थिति नए राजनीतिक तौर पर नीतीश कुमार चाहते हैं उसका जन्म हो जाए और बिहार की राजनीति के जरिए न सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि देश के अलग-अलग प्रांतों में ओबीसी नेताओं में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और bjp की सियासत को लेकर एक नई स्थिति सुलगने लगे, शायद ये सवाल है। इन सवालों के बीच हमें लगता है तीन चार सवालों से आज बात शुरू की जाए। पहली बात तो यही, क्या इस देश को ओबीसी के नेता के तौर पर प्रधानमंत्री modi मिले हैं और प्रधानमंत्री modi अपने तौर पर हर जगह ओबीसी के खुद के होने का जिक्र करते हुए ओबीसी को खुले तौर पर राजनीतिक मंच देने से नहीं चकते हैं, जबकि वह ऊंची जातियों की राजनीति करते हुए निकली है। आरएसएस अपने तौर पर कभी भी जाति के हिसाब से खुद को नहीं जोड़ी, लेकिन जैसे ही bjp अपनी परिस्थितियों में जाति के मंत्र को लेकर खड़ी होती है, वैसे ही आरएसएस भी कहती है हां आरक्षण जरूरी है, जातियां इस देश की जरूरत है, लेकिन अपने तौर पर उसकी सियासत इस देश में बार-बार जिक्र करती है कि हम तो किसी भी हालत में कास्टलेस सोसाइटी चाहते हैं। तो क्या सत्ता के लिए ओबीसी का मंत्र यानी Yadav minus OBC, Jatav minus schedule caste, ये सारी राजनीतिक स्थितियों को सुनते सुनते पूरे राज्य के हर नेता को यह समझ में आ गया है जिसने मंडल की राजनीति को देखा है और उससे जिसकी उपज हुई है वो समझ चुका है कि मंडल और कमंडल अगर एक ही पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में आ गया तब तो उनका पटाक्षेप हो जाएगा। क्या वाकई ऐसी स्थिति है? बिहार की राजनीति में यह सारी बातें मायने रखती है और एक जून को जब सर्वदलीय बैठक जाति मतगणना को लेकर बुलाई गई है, सवाल उसमें सबसे बड़ा यही है कि bjp के नेता जो वहां पर डिप्टी सीएम भी हैं, वह भी इसमें शामिल होंगे या नहीं होंगे। अभी तक हां हूं में मामला अटका हुआ है। दूसरी परिस्थिति इसके ठीक समानांतर राज्यसभा की सीट को लेकर है। राज्यसभा में जिसे भेजा जाएगा उसे bjp चाहती है, जिसे उसे भेजने को तैयार नहीं है नीतीश कुमार, और वो केंद्र में जनता दल यूनाइटेड के कोटे से मंत्री हैं, इस्पात मंत्री हैं आरसीपी सिंह, नालंदा से ही आते हैं, पुराने ब्यूरोक्रेट हैं, उत्तर प्रदेश कैडर के हैं और उनका प्रेम नरेंद्र modi के नजदीक उन्हें लाकर खड़ा कर चुका है। नीतीश कुमार ने वहां पर अपनी पहली गुगली डाली और कहा हम इन्हें चुनकर नहीं भेजेंगे। अब सवाल है कि bjp उन्हें अपने कोटे से भेज दे, मंत्री पद बरकरार रखे, लेकिन सवाल तब होगा जब आरसीपी सिंह की यह ताकत जनता दल यूनाइटेड को तोड़ दे। जनता दल यूनाइटेड को तोड़ने के लिए 30 विधायकों की जरूरत है, कानून के लिहाज से दो तिहाई चाहिए विधायक, क्योंकि 45 विधायक उसके पास हैं। यह 30 विधायक अगर आरसीपी सिंह और bjp के पैसे के आसरे निकल कर आ जाते हैं तो फिर bjp की सरकार बनाने से कोई रोक नहीं सकता है, यानी एक झटके में नीतीश कुमार बाहर हो जाएंगे और जो उनकी गलबहियां tejashwiyadav के साथ या आरजेडी के साथ चल रही है उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। लेकिन दूसरा सवाल है, अगर 30 विधायकों को लेकर पहले ही नीतीश कुमार एक बड़ी चाल चलते हैं और उन लोगों को दरकिनार कर देते हैं जो bjp के करीब उन्हें नजर आते हैं, तो एक झटके में नीतीश कुमार मुख्यमंत्री भी बने रहेंगे। गठबंधन टूटकर दोबारा आरजेडी के साथ उनका गठबंधन होगा, क्योंकि आंकड़ों के लिहाज से उसके बाद उन्हें जितने विधायक चाहिए वो लेफ्ट और congress के पास हैं जो उन्हें मुख्यमंत्री पद तक पहुंचा देंगे। लेकिन यकीनन सवाल उससे आगे का है। जातिगत मतगणना को लेकर सर्वदलीय बैठक बुलाने का कोई मतलब नहीं है। कोई भी कहेगा यह परसेप्शन की लड़ाई है, लेकिन परसेप्शन की लड़ाई के आसरे अगर बिहार में सत्ता परिवर्तन या सत्ता को लेकर गठबंधन परिवर्तन हो जाता है तो यह मैसेज एक झटके में बहुत बड़ा हो जाएगा। bjp के हाथ से सत्ता निकल जाएगी, जहां पर वो बैठकर मजे ले रही है। दूसरी परिस्थिति में ओबीसी को लेकर एक नया सवाल होगा, उसके नेता कौन है, तो नीतीश कुमार का नाम आएगा। बिहार के अगर सरकारी पन्नों को पलटे तो वहां ऊंची जाति में 8 जातियां आती हैं, ब्राह्मण, राजपूत, भूमियार, ठाकुर, कायस्थ, जाट, बरनाल और पठान।
ओबीसी में 33 जातियां आती हैं। इन 33 जातियों में कुशवाहा, यादव, कुर्मी, बनिया, राजवंशी, सैंथवार, गोस्वामी और उसके बाद एक लंबी फहरिस्त है कागजी, बोस्ता, बिलोपित, गद्दीप, घटवार, चनऊ, जदुपतिया, जोगी, नालवंद, पार्था, रौतिया, शिवहरी, सुनार, सुद्दार, सुकियार और यादवों में भी ग्वाला, अहिर, गोरा, घासी, मेहर, सदगोप, लक्ष्मी नारायण गोला, ये सभी आते हैं। सवाल यह है कि इतनी जातियों को समेटे हुए और इन जातियों के भीतर भी जब आप जाएंगे तो अलग-अलग जिलों में अलग-अलग जातियों की महत्ता भी है। मसलन जैसे जट का नाम लेते हैं, जट जो है सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, अररिया में सक्रिय है। दोनवार लेंगे तो मधुबनी और सुपौल में सक्रिय है। ये सारे सवाल इसलिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि बिहार की राजनीति को मंदिर मस्जिद और हिंदू मुस्लिम प्रभावित नहीं कर पाया, जो उसने उत्तर प्रदेश को कर दिया, जिसने छत्तीसगढ़ में सवाल खड़े किए, जिसने राजस्थान में किए, जिसने गुजरात में सवाल खड़े किए। प्रांतवार देखिएगा, चाहे मध्य प्रदेश का जिक्र कर लीजिए, हर जगह इस 80-20 के खेल में bjp ने 2024 को साधने की शुरुआत की है। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश और bjp इस दायरे में नहीं आते हैं, उत्तर प्रदेश तो आ चुका है, लेकिन उत्तर प्रदेश के सामने वैकल्पिक राजनीति के तौर पर ओबीसी की राजनीति कुलांचे मारने लगती है, जिसमें यादव भी साथ है, क्योंकि वहां पर tejashwiyadav साथ हैं, लालू यादव साथ खड़े हो जाएंगे। यह अगर राजनीति उत्तर प्रदेश के भीतर आती है तो उत्तर प्रदेश के भीतर ओबीसी की जातियों को समेटे हुए नेता एक झटके में इस 80-20 के खेल से अपने आप को बाहर करने में हिचकेंगे नहीं। तो क्या nitishkumar इस बात को समझ रहे हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर जो एक शून्यता या वैक्यूम की स्थिति है, उसमें अगर उत्तर प्रदेश की 80 सीट और 40 सीट बिहार की, इन 120 सीटों पर यह 80-20 का खेल ना चले और 80-20 के खेल के ठीक समानांतर जो ये कहते हैं कि 50% से ज्यादा ओबीसी की तादाद है, उसकी राजनीति का मतलब है उन्हें आरक्षण चाहिए, उन्हें सुविधाएं चाहिए, उन्हें बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। ये सारे सवाल अगर उनकी जिंदगी से जोड़ दिए जाएंगे जाति के नाम पर, तो धर्म और जाति की राजनीति इस बार मंडल कमंडल से आगे निकलकर बिल्कुल एक नई राजनीतिक शक्ल में होगी और 2024 चुनौतीपूर्ण हो जाएगा। इसके राजनीतिक प्रयोग हो सकता है 1 जून के बाद शुरू हो जाए और बिहार के भीतर की हलचल लगातार यह बता रही है कि nitishkumar बहुत संयम से काम लेते हैं, बहुत धीरे-धीरे चलते हैं, वह उस जमीन को पुख्ता बनाने पर भरोसा करते हैं जहां पर आने वाले वक्त में उनके लिए दरवाजा खुला हुआ मिले। यहां कोई भी अगला सवाल कर सकता है कि जब एक बार आरजेडी धोखा खा चुकी है तो फिर ऐसे में वह नीतीश को दोबारा मुख्यमंत्री क्यों बनाएगी?
सवाल यह है कि वह विपक्ष की पार्टी है अभी भी। बीते लगातार तीन चार चुनाव से वो हारती चली आई है। लोकसभा के चुनाव भी हारे हैं, विधानसभा के चुनाव भी हारे हैं। सत्ता की पार्टी के पास पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, पैसा जुगाड़ करने के साधन होते हैं और इसको लेकर अभी आरजेडी हाशिए पर है। लालू यादव के यहां छापा पड़ना ऐसे वक्त में जब नजदीकी तेजस्वी और नीतीश कुमार की नजदीक होने लगी, तो क्या यह मैसेज था नीतीश कुमार के लिए? आप जहां हाथ डालेंगे वहां पर bjp खड़ी है और अपने तौर पर सीबीआई और ईडी काम करना शुरू कर देगी। अगला सवाल यह है, क्या वाकई नीतीश कुमार अगर एक हाथ और आगे चाल चलते हैं तो इसके बाद नीतीश कुमार के करीबियों पर छापे पड़ेंगे? हो सकता है, इससे कोई इनकार नहीं करेगा। लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही हो चला है कि अगर बिहार की राजनीति में वोटर को भी टटोले तो bjp को कुल वोट जो मिले थे बेरासी लाख वोट मिले थे, जिसमें उसके पास आज की तारीख में सतहत्तर सीट है। आरजेडी को bjp से कहीं ज्यादा सीट मिले थे, सत्तानवे लाख मिले थे, उसके पास छिहत्तर सीट है। सवाल यह है कि bjp से ज्यादा वोट आरजेडी के पास है, आरजेडी समझ रही है। उसके बाद आइए, जेडीयू का मिजाज bjp से कम मेल खाता है। वह अपने तौर पर जिस राजनीति से निकले हैं, जिस मंडल राजनीति से निकले हैं, जिस कर्पूरी ठाकुर के शिष्य रहे हुए हैं, जिस जेपी आंदोलन ने उनको प्रखर बनाया है, ये तीनों परिस्थितियों को bjp छोड़ चुकी है। जेपी आंदोलन में bjp भी थी, लेकिन मौजूदा वक्त में उसका कॉरपोरेट प्रेम, पूंजी को लेकर चुनाव जीतने की परिस्थिति, सत्ता को बदलने डिगाने के लिए खरीद फरोख्त की स्थिति और जनता के मुद्दों को हाशिए पर ढकेलकर अपने आप को चुनावी जीत से जोड़ते हुए हर नीति को सफलतापूर्वक बताने की सोच। ना ये जेपी की नीति थी, ना कर्पूरी ठाकुर की नीति थी, ना बिहार में जो बच्चा बचपन से ही राजनीति का ककहरा पड़ता है वह भी जानता है इस राजनीति का मतलब क्या है। खास तौर से तब जब bjp अपने तौर पर हर उस नेता को अपने साथ कर लेती है जो उसको लाभ पहुंचा दे, चाहे वो सरदार पटेल का जिक्र करें, चाहे लाल बहादुर शास्त्री का जिक्र करें, चाहे पीवी नरसिम्हा राव का जिक्र करें, चाहे कांग्रेसों की एक लंबी कतार है जो bjp में चली गई जिनको मंत्री पद दिया गया, चाहे अलग-अलग जगहों पर विधायकों की खरीद फरोख्त करके सत्ता डिगाना और सत्ता बनाने का खेल हो। तो नीतीश कुमार इन परिस्थितियों से पहली बार दो चार हो रहे हैं। वो जान रहे हैं 2024 भारत की राजनीति के लिए बहुत क्रूशियल है। 2025 में बिहार में चुनाव होने हैं, तब तक तो वो ठहर सकते हैं, लेकिन यहां पर एक परिस्थिति ऐसी बता रही है कि 2024 की जीत के बाद bjp रुकेगी नहीं, किसी भी राज्य में नहीं रुकेगी और किसी भी क्षेत्रीय दल को पनपने नहीं देगी। क्षेत्रीय दल के तौर पर पहचान अगर ध्यान दीजिए तो एकमात्र नीतीश कुमार ही हैं जो पुरानी परिस्थितियों को जीते हुए बने हैं।
शिवसेना का साथ छूट गया, अकालियों का साथ छूट गया और तीसरा जनता दल यूनाइटेड था। उनकी उम्र भी पूरी होने को है, क्योंकि बिहार में जो भी सभा सम्मेलन राष्ट्रीय तौर पर bjp कराती हो, चाहे केंद्रीय मंत्री जैसे सड़क का उद्घाटन है, वहाँ पर नितिन गडकरी ही क्यों ना पहुँचे, पोस्टरों पर मुख्यमंत्री का चेहरा नज़र नहीं आता है। और जब विधानसभा के भीतर bjp अपनी महत्ता को वहाँ के स्पीकर के ज़रिए और डिप्टी सीएम के ज़रिए दिखाने की परिस्थिति में आ रही है, तो फिर नीतीश कुमार चौंक भी रहे हैं और चौकन्ने भी हो रहे हैं। और यहीं से असल पाठ शुरू होता है बिहार की उस राजनीति का। क्या वह इस बार मंडल कमंडल की राजनीति के केंद्र में बिहार को लाकर खड़ा कर देगा, जहाँ पर कमंडल की राजनीति काम नहीं करती है, क्योंकि अपने तौर पर नीतीश कुमार खुले दिल से मुसलमानों के साथ भी खड़े हो जाते हैं। यह राजनीति साधने का हुनर किसी सेकुलर समाजवादी या फिर हुनरमंद राजनीतिज्ञ में ही होता है। नीतीश कुमार इसको बाखूबी जानते समझते हैं। कौन सही है कौन गलत है, अभी थोड़ी देर के लिए इसको अलग कर दीजिए, क्योंकि अगर इसके भीतर घुसेंगे तो जातियों के तौर पर bjp ने जो राजनीति की है, जिस सोशल इंजीनियरिंग को किया है, उसमें जिन जातियों के नेताओं की पहचान अपनी जातियों के वोट बैंक को साथ लेकर चलने की है, उन नेताओं को या तो अपनी पार्टी में शामिल किया या गठबंधन किया या उनसे 36 का आंकड़ा रखकर दुश्मनी की। यह स्थिति खुले तौर पर अखिलेश यादव के साथ यादव को लेकर ओबीसी की राजनीति करते हुए उत्तर प्रदेश में नजर आ गई। अब यहां पर अगला सवाल है कि जिस जनगणना को लेकर नीतीश कुमार सक्रिय हैं, क्या वो वाकई बिहार की राजनीति में कोई तूफान ला सकती है? ज्यादा नहीं, क्योंकि याद कीजिए 2019 में फरव-, 18 फरवरी के दिन में बिहार विधानसभा में जातिगत जनगणना पर पहली बार प्रस्ताव पारित हुआ था। फिर एक साल के ठीक बाद 27 फरवरी 2020 को दूसरी बार प्रस्ताव पास हुआ था जातिगत जनगणना को लेकर विधानसभा में। तीसरी बार ये सारे लोग मिलने चले गए प्रधानमंत्री modi से 2021 यानी पिछले साल अगस्त के महीने में, जहाँ नीतीश अगुवाई कर रहे थे, tejashwiyadav साथ चल रहे थे, बाकी भी नेताओं की फौज थी जो चली थी वहाँ पर। और उसके बाद चौथा मंत्र लेकर आए हैं, 1 जून को सर्वदलीय बैठक है। सवाल है कि सर्वदलीय बैठक के बाद जातिगत जनगणना को कोई रोक नहीं सकता है, होगी ही। कर्नाटक में हो चुकी है, कर्नाटक में तो bjp की सरकार, तो बिहार में भी bjp रोक नहीं सकती है और अपने तौर पर वह विरोध करेगी नहीं कि इसको, लेकिन उसके राष्ट्रीय तौर पर क्या प्रभाव होंगे और उस जातीय जनगणना की क्या संवैधानिक महत्ता होगी, यह एक अलग चीज है। वह सुगबुगाहट जो बिहार की राजनीति में ओबीसी की राजनीति के जरिए, यहां यह समझना होगा, अगर हमको छोड़ दीजिए तो बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बीजेडी, आरजेडी या नीतीश कुमार जनता दल यूनाइटेड के साथ खड़ी है। लेफ्ट पूरा खड़ा है जिसके पास 18 सीटें हैं, congress साथ में खड़ी है जिसके पास 19 सीटें हैं, जो आरजेडी के साथ गठबंधन किए हुए है। यानी bjp का विरोध करते हुए राजनीतिक दलों की कतार में अगर उनके वोट बैंक को देखें तो उस दृष्टि से bjp अपने बूते बिहार में सरकार नहीं बना सकती है, क्योंकि उसकी राजनीति के मंत्र में यादव वोट नहीं मिलेंगे, मुस्लिम वोट नहीं मिलेंगे, कुर्मी वोट नहीं मिलेंगे, कुशवाहा वोट नहीं मिलेंगे, और जो जातियों का जिक्र हमने किया ये वोट मिलेंगे नहीं। वह 80-20 के हिस्से में ही बार-बार जाना चाहती है जहां उसको सफलता नहीं मिलेगी। अब यहां पर आखिरी सवाल यह है, क्या इस दौर में जनता दल यूनाइटेड और congress दोनों को तोड़ने की स्थिति में bjp आ सकती है या नहीं आ सकती है? अगर bjp इतनी सक्षम है कि वह जनता दल यूनाइटेड को भी तोड़ दे और उसके बाद congress को भी तोड़ दे, और जो इस आरसीपी सिंह को खड़ा किया गया है प्यादे के तौर पर यह कहकर कि आने वाले वक्त में आप वजीर भी हो जाएंगे, वह क्या वाकई इतनी ताकत के साथ और क्या वाकई bjp इतनी पूंजी और इतना पैसा फूंक देगी जहां पर बिहार के भीतर में विधायक टूटते चले जाएंगे? तो अगला सवाल फिर वही, बिहार में वोट अगर जातिगत आधार पर पड़ते हैं और बिहार के वोटरों को अगर धर्म के आधार पर बांटा नहीं जा सका है, तो फिर मतलब बहुत साफ है कि वो तमाम विधायक अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कैसे जाएंगे और अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में गए भी तो जीत कर वापस विधानसभा, अगले विधानसभा में कैसे पहुंचेंगे, यह उनके सामने एक प्रश्न चिन्ह होगा। लेकिन एक बात बार-बार कही जाती है कि जनता बहुत जल्दी भूल जाती है और वह भूल जाएगी, इस बात का जिक्र अपने तौर पर लगातार किया जा रहा है। और इन सब से जुड़ा हुआ जो आखिरी सवाल है, अगर बिहार की राजनीति ने करवट ले ली और इसके ठीक समानांतर देखिए तो तेलंगाना से केसीआर निकले हैं, वह लगातार विपक्ष को एकजुट करना चाहते हैं, वह हर नेता से मिल रहे हैं जो इस दौर में नरेंद्र modi के खिलाफ है, वो केजरीवाल हो, वो शरद पवार हो, वो ममता बनर्जी हो, वो अखिलेश यादव हो, वो लगातार सबसे घूमकर मिल रहे हैं। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव भी नजदीक है। वोटों के लिहाज से समझे तो चार पॉलिटिकल पार्टी बड़ी मायने रखती है। पहली पॉलिटिकल पार्टी नीतीश कुमार, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर केसीआर, ये दोनों अगर विरोध के स्वर में आ गए तब मैटर करेगा नवीन पटनायक और जगन रेड्डी। नवीन पटनायक शालीनता के साथ मुद्दों पर मदद करते रहते हैं, लेकिन सवाल है कि जब ऐसी परिस्थिति आ जाएगी जहां पर 50-50 की बात होने लगेगी, क्योंकि फिलहाल 51.9% जो है वह विपक्ष के पास है और उसके बाद 48.1% जो है, 48.9% bjp और उसके समर्थकों के पास है, अपोजिशन 51.1% है। उसे मैनेज करना bjp के लिए कोई बहुत ज्यादा मुश्किल का काम नहीं है। सवाल सबसे बड़ा यही है कि इस देश में सबसे बड़े नेता के तौर पर पहचान नरेंद्र modi की है और जो अपनी राजनीति को धर्म के आश्रय भी साधते हैं और जातिगत आधार पर भी साधते हैं। जाति का मसला आता है तो ओबीसी हो जाते हैं और धर्म का मसला आता है तो हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना सामने रखने लग जाते हैं। इसमें टकराव की परिस्थिति या नेता का उदय तभी हो सकता है जब ओबीसी का कोई नेता ओबीसी के मुद्दों के आश्रय निकल कर आए। तो क्या नीतीश कुमार निकल कर आएंगे? कुछ इंतजार कीजिए, क्योंकि करवट तो बिहार की राजनीति ले रही है और इस करवट लेने का मतलब सिर्फ एक ही है, या तो bjp नतमस्तक हो जाए या फिर छप्पन इंच से बड़ा सीना दिखाते हुए नीतीश कुमार एक ऐसी राजनीतिक दिशा में बढ़ जाएं जहां पर विपक्ष उनके पीछे खड़ा हो और एटी ट्वेंटी की राजनीति को चुनौती देते हुए ओबीसी की राजनीति पटल पर आकर खड़ी हो जाए। इंतजार करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।